हज महराष्य का जैसा टेस्ट मुंगदाल का पोकुड़ा घर पे बनाये है आप एकदम कम समय में और ठंड़ी का मोसम में एक्छोली क्या होता है फ्रेंड explains में जाने के दिलने करता तो उसके लिए हम लोग क्या करते हैं घर पे ही गर्मा गरम मूंग दाल का पकोड़ा एकदम कुर्कुरे टैब में बनाते हैं तो बहुती स्वाधिश्ट आपका घर पे बनने वाला है मूंग दाल का पकोड़ा तो सबसे पहले हम मूंग दाल ले लेते हैं मिनिमम्म दो सो गराम जैसा आप लोग जितने पीपेल से साब से ले लें और इसमें हम टूपीसे ओनियन चौपिंग करके ले लेते कीमा करके और उसका साथ इंडियन मसाला जो हता है मतलब इंडियन स्पैसेस जिसमें अजवाइन भी आता है और उसमें हमने देखिए ग्रीन चीली लिया हो और coriander leaves लियाओं और black salt भी लियाओं और उसका साथ chili powder, white salt और turmeric powder मतलब healthy powder और jira powder लियाओं तो friend मैंने सभी species का नाम भी बोल दियाओं और दाल का नाम भी बोल दियाओं मैं moon dal से बनाने वलाओं तो आप जरूर कोशिस कीजेगा एकदम ये सब आइटम जो है आपका घर पे available ही रहता है कोई जरूरी नहीं है समको बजार से लाना है चना दाल हो यो moon dal हो आप अच्छे से घर पे ठंडी के टेम में चाय के साथ evening snacks में पोकोडा ले सकते हैं तो फ्रेंड ये देखिए हमने दाल को तीन चार पाने से अच्छे से धुलाई कर लिया हो और mixer में ग्रेंड कर लेता हो मतलब पीस लेता हो लेकिन पीसने को मतलब ये नहीं जो आप पूरा अच्छा तरीका से mint chutney के तरह पीस दे नहीं फ्रेंड इसको थोड़ा सा दानाद रखना है मतलब थोड़ा सा पीसना भी नहीं चाहिए और थोड़ा दानादार भी रहना चाहिए तो चलिए फ्रेंड ये देखिए इसमें हमने वन कप्स जैसा है ओनियन चौपिंग किया हो जो था एड़ कर लिया हो और उसका साथ हमने ग्रीन चिली जो फोर पीसेस कटा हो एड़ कर लिया हो और हैप टी स्पूं जैसा मैंने जीरा पोडर और टाहिंग्रिपॉरर हप्टी एड़ कर लिया हो और उसका साथ हमने देखिए ये तीकर लल पोडर मतलब चटपटा के लिए और कलर के लिए एड़ किया हो और उसका साथ ब्लेक sleeping गया तो चलिए है और अजवाइन को आप क्या करें था से हाथ पे दोनत दे के रगर दे अच्छा तरीका से तो उसका जो फ्लैवर आता है खुल के बहुत ही अच्छा आता है सेंड तो चलिए फ्रेंड हमने जो जो एस्पैसे यूज क्या हूं पोकोडा के लिए तो आप लोगों को मैंने बा जूर कीजिएगा और मैं उमीद करता हूं जो आप लोग घर पे एक बार बना के कोमेंट भी कीजिएगा तो देखिए इसमें हमने थ्वासा गार्लिक और चाट मसला भी एड़ गया हूं फ्रेंड तो यह देखे मेरा फोकोडा बनने के लिए एकदम होट है तेल मतब तेल गरम मैं उसमें मैं 30-2011 करके छोड़ रहा हूं लेकिन फ्रेंड इसको चापना नहीं है एकदम एक सही इसी सेप में छोड़ना इसको पुड़ा प्लेन भी नहीं करना थ्वासा खुला खुला रहने देना जो क्रिस्पी हो तो फ्रेंड यह देखिए बारी से वन बाई वन स्ट्रीप करके मैंने इसमें छोड़ रहा हूं और देख ला रहा हूं और आप इसको क्या करें एकदम घर पे कम स्ट्रीम में बनाएं कोई ज़रूरी नहीं है अगर आपका घर में अल्मुनियम का कराई हो उसमें भी अथ्वासा तेल आइड करके ले ले लेकिन मैं यह बत कर सामने सर्फ करता हूं रिष्ट्राइन में एकदम ठेला ज का पकोडा है रिष्ट्राइन मैं सर्फ करता हूं एकदम बहुत अच्छा तरीका से इसका सत्मिंच चटनी मतलब ग्रीन चटनी एड किया हूं और यह देखिए हमने ठोऊ सा टेमेटो और ठोड़ा सा इसप्रि गर में राते हुए समान के लिए रिसीपी लेके जरूर आऊंगा तो सिस्क्राइब करना ना भूले और बैल अकुन दवाना ना भूले लैक जरूर की जैग फ्रेंड आज के लिए ठैंक यूँ